सवाल ये था कि अ, जो ये जो तवाफ़ होता है, तो तवाफ़ के लिए बहुत सारे लोगों को गैसेस की प्रॉब्लम होती है, तो बार-बार वज़ू भी नहीं बनाया जा सकता। तो क्या तवाफ़ के लिए वज़ू कंपल्सरी है या फिर अगर वज़ू टूट जाए तो जाके वज़ू फिर से बना के वापस कंटिन्यू करना पड़ेगा?
जी शेख शाबान,
अगर कोई उज़्र है तो लाबास भी, अगर कोई उज़्र है जिस तरह जो आपके सवाल की सूरत है, यानी सूरत मसूला जो है, वो सूरत अगर वाकई है कि उसके लिए मुमकिन ही नहीं, तो फिर सिर्फ एक अमल के लिए क्या, फिर तमाम अमल के लिए यही हुक्म होगा कि जिसको सलसल बौल की शिकायत हो, जिसको दायमी जो है यानी गैस की शिकायत हो, कि वो वज़ू को रोकना उसके लिए मसला ही ना हो, तो फिर हुक्म हर जगह यकसां होगा, जिस तरह नमाज में है कि उसने वज़ू कर लिया और फिर नमाज अदा कर लिया, तो इसी तरह यहाँ भी हुक्म रहेगा। बाकी शेख किफ़ायत बताएंगे इस सिलसिले में मज़ीद हज के मसाइल हैं ये।
इसके अलावा कोई और सवाल भी हो तो साथ में पूछ लीजिए, आपको इंशाल्लाह जवाब साथ में मिल जाएगा।
जी, जी, यही था कि एक साहब बता रहे थे कि अ, तवाफ़ के लिए वज़ू लाज़िम नहीं है, लेकिन जो तवाफ़ के बाद जो नमाज़ होती है उसके लिए वज़ू कंपल्सरी करना है। तो इसमें थोड़ा-सा कन्फ्यूजन हो गया था। और दूसरी ये कि मदीने के अंदर क्या चीज़ें हैं जो बे-
चले मैं आपको इस बारे में इस बारे में मैं जो दलील है ना मैं आपके सामने रख देता हूँ, फिर आप इस बात को समझ लें।
जी, जी। जी, जी।
इस पहले तो पहली दलील इस बारे में सही बुखारी की हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नहु तवद्दा सुम्मा ताफ़ा बिल बैत, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया फिर तवाफ़ किया काबे का। अब यहाँ पे वुजूब साबित नहीं हो रहा है कि कंपलसरी है, ये नहीं साबित हुआ यहाँ पर। पहली दलील में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक अमल साबित हुआ। दूसरी बात हमें पता चलती है जो तिर्मिज़ी की हदीस है सही सनद से, अत-तवाफ़ु हौलल बैत मिस्लुस सलाह, कि काबे का तवाफ़ जो है वो नमाज के जैसा है, नमाज के जैसा है। अब ये जो दलील है इस वजह से जो इख्तिलाफ है, तो इख्तिलाफ में मैं आपको बता दूं कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इब्न तैमिया, शेख अल्बानी, सिद्दीक हसन खान, ये सब कहते हैं कि फ़र्ज़ नहीं है। वो क्या कहते हैं कि नमाज के जैसा भले ही है कि लेकिन नमाज की सारी शर्तें तवाफ़ में थोड़ी आती है, नमाज की जो सारी शर्तें हैं वो थोड़ी तवाफ़ में आती हैं, तो वो कहते हैं कि फ़र्ज़ नहीं है। दूसरी तरफ इमाम अहमद है, मालिक है, शाफ़ी है, इमाम शौकानी, वो कहते हैं फ़र्ज़ है। तो अब यहाँ पर इख्तिलाफ है, इख्तिलाफ में ये दो बुनियादी दलाइल है। क्या बुनियादी दलील? एक दलील है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल था कि उन्होंने तवाफ़ किया, और दूसरी दलील कि ये नमाज के जैसा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। तो अब यहाँ पर आपके सामने है बात, और अगर आप देखें तो वाज़े तौर पर यहाँ नहीं मिल रहा कि वुज़ू करना फ़र्ज़ है या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े तौर पर कहा कि तवाफ़ के लिए वुज़ू करना ज़रूरी है, ऐसा वाज़े तौर पर कहा, ये बात हमें नहीं मिल रही है इस हदीस में। तो बज़ाहिरन तो मुझे तो ये बात ज़्यादा कन्विंसिंग लगी जो मौक़िफ़ इब्न अबू हनीफ़ा, इमाम इब्न तैमिया, शेख अल्बानी, ये लोग सब ने जो इख्तियार किया कि फ़र्ज़ नहीं है। हाँ, लेकिन फिर भी कोई अगर इस मौक़िफ़ का है कि फ़र्ज़ है और उसकी बीमारी और उज़्र के तौर पर है कि वो गैस का उसको प्रॉब्लम है, तो प्रॉब्लम वालों को तो नमाज में भी गुंजाइश दी गई है। प्रॉब्लम वाले हैं तो इस्लाम के अंदर तो हम देखते हैं नमाज के अंदर भी उसके लिए गुंजाइश है कि फ़र्ज़ नमाज, नमाज के अंदर तो वुज़ू तो डेफिनेटली फ़र्ज़ है, कंपलसरी है, लेकिन वो वुज़ू करता है और उसके नमाज के लिए जा रहा है, उस दरमियान में अगर गैस पास हो गया, अगर उसकी बीमारी है तो उसके लिए आसानी भी है, उसके लिए अल्लाह ताला ने आसानी रखी है। तो ये बात को हम देखते हैं जी, मतलब दोनों तरीके से उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, चाहे वो इस ओपिनियन का हो, मौक़िफ़ का हो तो भी प्रॉब्लम नहीं है, और दूसरे मौक़िफ़ का है तो भी प्रॉब्लम नहीं है। इस क्लिप की फुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर जरूर आएं। iPlus TV ने एक नया यूट्यूब चैनल शुरू किया है जिसका नाम है iPlus TV इख्तिलाफ का हल। इस चैनल पर सिर्फ इख्तिलाफी मसाइल पर वीडियोस आएगी, लेकिन दलाइल के साथ और भाईचारगी के साथ। आपको मैं दावत देता हूं कि आप भी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को शेयर करें और नोटिफिकेशन आइकन को ऑल सेलेक्ट करें ताकि आपको हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके। जज़ाकल्लाहु खैर, वस्सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह।